स्टूडेंट आपको हम इस वीडियो में बताएंगे 7.10 Class 12 का, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर है जीरो से वन लिमिट है और x upon x square plus one d x, ठीक है। तो इसका आपको समाकलन करना है और इसका लिमिट भी रखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले इस तरीके के क्वेश्चन को क्या करना होता है, लगभग में सब में क्या करना होता है, यहाँ पर जो नीचे ये हर है ये आपको टी मानना होता है। लगभग सभी क्वेश्चन में इसी तरीके से होते हैं, बहुत ही कम क्वेश्चन होते हैं जो इस तरीके से नहीं होते हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम इसको क्या मानेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन को क्या मानना है, टी। तो इसका इन, इसका आपको क्या कर देना है, आपको इसका अवकलन कर देना है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा two x d x equal to d t, और यहाँ से आपको डी एक्स का मान निकाल लेना है। ये हो जाएगा डी टी अपान, ये इस तरफ आएगा टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको तुरंत इसके जस्ट बाद ही क्या कर लेना है, यहाँ पर लिमिट रखना है। अपर लिमिट अब यहाँ पर चेंज हो जाएगा, यहाँ पर आपने टी माना तो अब ये चेंज हो जाएगा। यहाँ पर जो ये लिमिट है, तो सबसे पहले यहाँ पर रखेंगे एक्स के स्थान पे वन, वन का square plus one equal to t, तो यहाँ से आ जाएगा क्या, यहाँ पर टू इक्वल टू टी आ जाएगा। तो ये आपका क्या हो गया, अपर लिमिट, ठीक है, यानी कि ऊपर जो रहेगा वो लिमिट आपका अभी ये होगा, और नीचे वाला जो ये लिमिट है लोअर लिमिट है, इसको क्या करना है, इसमें रखना है जीरो को, एक्स के स्थान पे यहाँ पर zero plus one equal to t हो जाएगा, और यहाँ से आ जाएगा टी इक्वल टू वन, ठीक है। ये आपका क्या है, लोअर लिमिट। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम क्वेश्चन में इसे रखेंगे, यहाँ पर लिमिट क्या हो जाएगा एक से दो, और एक्स अपान ये पूरा क्या है आपका टी है, ठीक है। तो यहाँ पर टी इंटू और डी एक्स के स्थान पे क्या रखेंगे, d t upon two x. अब आप यहाँ पर देख रहे हैं ये एक्स और ये एक्स आपका कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा क्या वन से टू लिमिट, और बचेगा क्या यहाँ पर एक बटा दो हम बाहर ले ले रहे हैं यहाँ पर, तो बचेगा one by t into d t, ठीक है। तो अब हम इसका क्या कर देंगे, इसको सबको पता है कि इतना का मान क्या होता है, यहाँ पर इतने का मान, यहाँ पर इसका मान होता है लॉग, लॉग टी, ठीक है, ये होता है लॉग टी। इसका जो समाकलन करते हैं one by t d t का, तो ये आता है क्या लॉग टी। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर इसका, यहाँ पर वन बाई टू आगे है ही, और यहाँ पर लिमिट रख देंगे वन से टू। अब इसको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पर लिमिट पुट कर देना है। यहाँ पर लॉग टी के स्थान सबसे पहले क्या रखना है, अपर लिमिट यानी कि टू माइनस, फिर उसके बाद लॉग यहाँ पर नीचे जो है वन, और सबको पता है कि लॉग वन का जो मान होता है वो क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ पर हम one by two log टू, यहाँ पर इसका मान पूरे का क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आपका ये आ जाएगा आंसर। ठीक है, अब आते हैं हम दूसरे क्वेश्चन पे। ये है आपका दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पर जीरो से पाई बाई टू लिमिट है और रूट में sine phi into cos square phi d phi. ठीक है, तो आपको सबसे पहले तो क्या करना है, इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है कि आप इसे कुछ अलग तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको बता दें, हम सभी ने पढ़ रखा है ये cos square theta plus sine square theta equal to कितना होता है, वन होता है। तो यहाँ से अगर हम कॉस स्क्वायर थीटा, यहाँ पर फाइव है, कॉस स्क्वायर थीटा यहाँ से क्या आ जाएगा, one minus sine square theta. ये सबको पता होगा सभी को, क्योंकि ये क्या है आपके फार्मूले हैं, ये सभी आपके क्या है फार्मूले हैं। तो इसको हम थोड़ा सा पहले इस तरीके से लिख सकते हैं साइन फाई, और यहाँ पर कॉस पावर फाइव फाइव को हम लिख सकते हैं कॉस पावर यहाँ पर four phi into cos phi. ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी पावर वन है और यहाँ पर पावर फोर है, तो यहाँ पर वन और फोर यहाँ पर फाइव आ जाएगा पावर। ठीक है, तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा कि कोई अंतर इसमें आ जाए, नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम अब क्या करेंगे, इसको इसको हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जीरो से पाई लिमिट और यहाँ पर ये है sine sine phi into cos power four phi को हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर फाई इसके का स्क्वायर इंटू कॉस फाई। ठीक है, तो यहाँ पर ये डी फाई। अब यहाँ पर जीरो से पाई बाई टू लिमिट और साइन फाई इंटू, अब आपको ये देखना है कि यहाँ पर ये जो कॉस स्क्वायर फाई है इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये आपको इस तरीके से दिख रहा है, सिर्फ यहाँ पर थीटा के स्थान पे क्या है, फाई है। तो इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसी तरीके से यहाँ पर लिखेंगे तो ये आपका हो जाएगा वन माइनस साइन स्क्वायर, यहाँ पर थीटा था तो यहाँ पर फाई है क्वेश्चन में आपके, तो यहाँ पर फाई रहेगा, इसका square into cos phi d phi. ठीक है, अब इसमें आपको कुछ मानना है टी, तो यहाँ पर टी क्या माना जाएगा, लगभग में साइन है, लगभग में कॉस और साइन के वाले क्वेश्चन में आपका लगभग में सभी क्वेश्चन में साइन आपका टी माना जाता है। तो यहाँ पर हम मानेंगे sine phi equal to टी, ठीक है। आपको ये मान लेना है। उसके बाद इसका क्या करना है, अवकलन कर देना है। ये हो जाएगा cos phi d phi equal to d t, ठीक है। इसके जस्ट बाद आपको हम बता रहे हैं कि आपको क्या करना होता है। ये प्रोसेस आपको करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो यहाँ पर अपर लिमिट रखना है, यहाँ पर फाई के स्थान पे, तो ये क्या हो जाएगा आपका sine pi by two equal to t, और यहाँ से आपका मान आ जाएगा क्या, यहाँ पर ये आ जाएगा साइन पाई बाई टू, यानी कि ये आता है आपका वन और ये टी, यानी कि अब यहाँ पर जो पाई बाई टू था वहाँ पर अब हम क्या लिखेंगे, वन रखेंगे, ठीक है। ये है आपका अपर लिमिट, और यहीं से हम निकाल लेंगे क्या लोअर लिमिट को भी। यहाँ पर हम रखेंगे साइन, यहाँ पर फाइव के स्थान पर क्या रखेंगे zero, sine zero equal to t, और यहाँ से टी का मान क्या आ जाएगा जीरो, और हम यहाँ पर लोअर लिमिट इसे, ठीक है। अब यहाँ पर हम जीरो के स्थान पे जीरो ही रखेंगे क्योंकि ये लोअर लिमिट हमारा जीरो ही आया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन में इसे पुट करेंगे जीरो से, यहाँ पर ये अपर लिमिट क्या है वन, जीरो से वन हो गया, ठीक है। और यहाँ पर क्या, यहाँ पर रूट में यहाँ पर साइन फाइव आपका ये टी माना गया है, तो यहाँ पर हम रूट टी लिखेंगे इंटू ये क्या हो जाएगा one minus sine square phi जो है यहाँ पर टी स्क्वायर हो जाएगा, इसका स्क्वायर इंटू यहाँ पर आप ये पूरा देख रहे हैं ये वाला, ये आपका किसके इक्वल टू है, डी टी के इक्वल टू है, तो यहाँ पर ये हम कर देंगे डी टी, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब इसे हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर इसे हम रूट टी ऐसे ही रहने देंगे, यहाँ पर इसका हम फार्मूला लगा देंगे ए माइनस बी का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा वन और plus t power four minus two t square और यहाँ पर डी टी, ठीक है। अब क्या करना है, थोड़ा सा आपको फिर से अभी और इसे सिंप्लीफाई करेंगे हम। इसको हम क्या रख सकते हैं, जीरो से वन लिमिट, और यहाँ पर रूट टी, यानी कि आपको हम थोड़ा सा बता दें यहाँ पर इस तरीके से लिखा रहे तो आप इसे लिख सकते हैं t power one by two, ठीक है। T power one by two, root का मतलब होता है वन बाई टू पावर में होता है, तो यहाँ पर हम वही करेंगे t power one by two, और यहाँ पर ब्रैकेट में है आपका one plus t power four minus two t square d t, ठीक है। अब क्या करना है, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे हम अंदर, यहाँ पर जीरो से वन लिमिट, और इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा t power one by two, और यहाँ पर क्या आएगा यहाँ पर t power one by two का जब हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सबको पता है अगर x का गुणा x में करते हैं x square होता है। उसी प्रकार यहाँ पर t power one by two है, इसका गुणा हम t power four में क्या करेंगे करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये t ऐसे ही रहेगा, यहाँ पर इसका जो पावर का गुणा पावर में हो जाता है, ठीक है, नहीं यहाँ पर पावर का मतलब ऐड हो जाता है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर टी पावर यहाँ पर हो जाएगा वन प्लस चार दूना आठ हो जाएगा, आठ बटे दो, यानी कि t power nine by two आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये नाइन हो जाएगा t power nine by two, तो यहाँ पर आ जाएगा क्या, plus t power nine by two. उसी तरीके से यहाँ भी करना है, टू इंटू टी पावर, यहाँ पर t power one by two है और यहाँ पर टी पावर टू है, तो यहाँ पर t power one by two into t power two इसमें, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, t power one by two plus two, तो यहाँ से आ जाएगा टी पावर यहाँ पर फाइव बाई टू, ये आपका आ गया five by two into d t. अब हम क्या करेंगे, इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे। यहाँ पर इसका हम इंटीग्रेशन कर देंगे, यहाँ पर इसका समाकलन आ जाएगा क्या आपका, t power one by two plus one upon one plus one by two plus one. इसमें इसका किस तरीके से हुआ, जो जब हम किसी भी, जैसे हम x पावर एन का कर रहे हैं समाकलन, तो क्या होता है ये x power n plus one, ठीक है, और अपान में क्या हो जाता है, यहाँ पर जो ये रहता है ये पावर ये यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी ये one by two plus one है, नीचे इस रख दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, t power nine by two plus one upon में यही नीचे रख देंगे nine by two plus one, ठीक है। यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर थोड़ा सा भी और है, यहाँ पर हम इसे माइनस टू इंटू इसका जब हम करेंगे क्या हो जाएगा, t power five by two plus one upon में five by two plus one, ठीक है। यहाँ पर लिमिट रखेंगे जीरो से वन, तो यहाँ पर ये आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पर आप इसे देख सकते हैं, ये आपका आ जाएगा। जब हम one by two plus one को सॉल्व करते हैं तो क्या आता है, one by two plus one, यहाँ पर वन प्लस दो बटे दो यानी कि आपका आ जाता है तीन बटे दो, ठीक है। आपको हम बताते हैं इसका ट्रिक किस तरीके से आप इसको भी कर सकते हैं। यहाँ पर t power one by two है प्लस वन, जब कभी भी वन ऐड करना हो तो इसको ऊपर नीचे ऐड कर देते हैं तो ये हो जाता है थ्री, थ्री बाई टू, ठीक है। और नीचे भी वही है तो इसे हम थ्री बाई टू यहाँ पर रख देते हैं।
और प्लस यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर ऊपर नीचे ऐड करना है, नौ दो ग्यारह होता है, टी पावर ग्यारह बटे दो अपान में ग्यारह बटे दो, और यहाँ पर माइनस टू इंटू यहाँ पर क्या है फाइव और टू है, तो यहाँ पर T power seven by two अपान में सेवन बाई टू आ जाएगा। यहाँ पर रखेंगे हम लिमिट जीरो से वन, ठीक है। अब इसके आगे आपको हम बताते हैं क्या करना है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, इसे यहाँ पर हम इसका ऊपर नीचे गुणा करा दें, इसको हम ऊपर ले जाएंगे, यह हो जाएगा दो बटे तीन T power three by two plus यहाँ पर ये हो जाएगा दो बटे ग्यारह टी पावर ग्यारह बटे दो माइनस दो गुणे यहाँ पर ये इसको हम ऊपर ले जाएंगे तो ये उल्टा हो जाता है, यहाँ पर सात बटे दो है तो ऊपर जाएगा तो दो बटे सात हो जाएगा, ठीक है। T power seven by two, zero से वन लिमिट है। और अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर टी का मान हम रखेंगे, एक बार वन रखेंगे, एक बार जीरो रखेंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं अगर हम जीरो रखेंगे तो जीरो पावर अगर यहाँ पर सात बटे दो है या फिर कुछ भी होता है, यहाँ पर हज़ार रहेगा इसका जीरो का पावर, तो आपका क्या हो जाता है, जीरो आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सब में क्या है, टी है, आप यहाँ पर देख रहे हैं, तो ये ये लोअर लिमिट आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो उसे हम नहीं लिख रहे हैं, यहाँ हम यहाँ पर सिर्फ एक ही रखेंगे। तो दो बटे तीन, यहाँ पर टी के स्थान पे हम एक रखेंगे, तो अगर एक का पावर अगर हम थ्री बाई टू करेंगे तो भी एक आएगा, अगर एक का पावर हम सौ भी करना होता हमें तो भी क्या आता, एक आता है। यहाँ पर सब में क्या आएगा आपका टी पावर, जैसे एक का पावर दो बटे यहाँ पर सात बटे दो, एक पावर सात बटे दो, ये भी क्या आएगा आपका, एक ही आएगा। तो सब में क्या आएगा, एक आएगा। तो यहाँ पर हम जो आगे यहाँ पर है संख्या उसे हम लिख देंगे दो बटे तीन प्लस इसमें क्या आ जाएगा दो बटे ग्यारह, और यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस दो दूना चार बटे सात, ठीक है। ये हो गया। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, इसे अब सॉल्व कर लेना है। यहाँ पर इसको सॉल्व करने के लिए तीन गुणे ग्यारह गुणे सात, यहाँ पर नीचे वाले का नीचे में गुणा कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर में तीन है तो इसमें किसका गुणा करेंगे, ग्यारह सात, ग्यारह गुणे सात यानी सतहत्तर का गुणा हम इसमें कर देंगे दो में, ठीक है। तो क्या आ जाए यहाँ पर इसको पूरा हम, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा एक सौ चौवन, ठीक है। और इसके बाद क्या यहाँ पर इलेवन है, तो यहाँ पर इलेवन है तो यहाँ पर कितने का गुणा करना होगा इसमें, इसके ऊपर वाले में सात और तीन, सात त्रिका इक्कीस का गुणा हम दो में करेंगे तो आ जाएगा बयालीस, और माइनस है माइनस करेंगे। अब यहाँ पर नीचे क्या है सात है, सात को छोड़ देंगे और ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस का गुणा उसके ऊपर वाले में कर देंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा एक सौ बत्तीस, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इसे सॉल्व कर लेना है, इसे जोड़ के सॉल्व कर लेंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका सिक्सटी फोर, ठीक है। और नीचे इसका गुणा कराएंगे ग्यारह सत्ते सतहत्तर और सतहत्तर तिया कितना होता है, ये होता है दो सौ इकतीस।